नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. स्वागत है आपका Uttarakhand बुलेटिन में। रुक करेंगे Uttarakhand की तमाम खबरों की तरफ। बीजेपी के राष्ट्रीय महामंत्री संगठन बीएल संतोष 23 अप्रैल को दो दिवसीय दौरे पर Uttarakhand आ रहे हैं। और वहीं आपको बता दें कि उन्हें 4 अप्रैल को आना था, लेकिन कार्यक्रम स्थगित हो गया और अपने दो दिवसीय दौरे में बीएल संतोष पार्टी के कोर ग्रुप, प्रदेश पदाधिकारी और वरिष्ठ नेताओं के साथ बैठक कर सकते हैं। और वहीं पार्टी ने अभी राष्ट्रीय महामंत्री संगठन की बैठक और चर्चा में होने वाले मसलों को खुलासा नहीं किया, लेकिन सूत्रों का कहना है कि संतोष विधानसभा चुनाव में पार्टी की जीत और चुनाव के दौरान पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं के खिलाफ भीतरघात की शिकायतों की समीक्षा कर सकता है। और वहीं आपको बता दें कि समीक्षा करने वाले और इनके आने से पहले ही पार्टी ने सभी 70 विधानसभा सीटों की समीक्षा रिपोर्ट भी अब तैयार कर ली थी और साथ ही चुनाव में हारी गई 23 विधानसभा सीटों की समीक्षा रिपोर्ट भी बना ली गई थी, जिसे अनुशासन समिति के सुपुर्द कर दिया गया। और वहीं सूत्रों का ये भी कहना है कि संतोष के सामने भी ये रिपोर्ट रखी जा सकती है और पार्टी के वरिष्ठ नेता उन्हें रिपोर्ट के बारे में जानकारी दे सकते हैं। और इसके अलावा बैठक में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के उपचुनाव को लेकर भी मंथन हो सकता है। और इसके अलावा आपको बता दें कि अभी पार्टी को ये तय करना है कि धामी किस विधानसभा सीट से उपचुनाव लड़ेंगे और दिल्ली के लौटने के बाद सियासी हलकों में ये चर्चा गर्म है कि वह चंपावत विधानसभा से टाल ठोकेंगे। और वहीं Uttarakhand कांग्रेस के भीतर कुछ ठीक नहीं चल रहा है। विधानसभा चुनाव में 19 सीटों पर खुद को बचा पाई कांग्रेस के 19 विधायक ही एकजुट नहीं दिखाई दे रहे। और वहीं कांग्रेस भले ही सब कुछ ठीक होने का दावा करे, लेकिन पार्टी की अंदरूनी कला उस वक्त खुलकर सबके सामने आ गई जब प्रदेश अध्यक्ष और नेता प्रतिपक्ष के कार्यक्रम में कई विधायक पहुंचे ही नहीं। और वहीं कांग्रेस के बड़े नेता भले ही ये दावा कर रहे हो कि पार्टी के अंदर कोई गुटबाजी नहीं है, लेकिन Uttarakhand में कांग्रेस की गुटबाजी किसी से छुपी नहीं है। जहां एक और नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष करण मेहरा के पदभार ग्रहण कार्यक्रम में कांग्रेस के दिग्गज आपस में ही एक दूसरे पर बातों ही बातों में निशाना साधते हुए दिखाई दिए। और वहीं अधिकतर विधायक इस कार्यक्रम से नदारद दिखे और पूर्व नेता प्रतिपक्ष प्रीतम सिंह भी इस कार्यक्रम में नहीं दिखे। हालांकि कांग्रेस नेताओं का कहना है कि प्रीतम सिंह के क्षेत्र में कोई बड़ी दुर्घटना हो गई, जिस कारण वो कार्यक्रम में नहीं पहुंच सके। और वहीं दूसरी ओर विधायक हरीश धामी, राजेंद्र भंडारी, मदन बिष्ट, ममता राकेश, विक्रम सिंह समेत कई विधायकों ने इस कार्यक्रम से दूरी बना रखी थी। और वहीं उधर पूर्व प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल का दर्द भी भरे मंच पर छलक गया और उन्होंने कहा कि पार्टी के लिए की गई तपस्या हाईकमान तक नहीं पहुंच पाई। और वहीं प्रदेश अध्यक्ष करण मेहरा इस दौरान सभी बड़े नेताओं में संतुलन साधते हुए दिखे। और दूसरा वाक्य सोमवार का है जब यशपाल आर्य ने विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष का चार्ज संभाला, लेकिन इस कार्यक्रम में भी ज्यादातर विधायक नदारद रहे और कांग्रेस के 19 में से 8 विधायक ही इस कार्यक्रम में पहुंचे। और इसी तरह से रविवार को प्रदेश अध्यक्ष के कार्यक्रम में भी कई नाराज विधायकों ने दूरी बनाई थी और सभी विधायकों के साथ यशपाल आर्य को विधानमंडल दल की बैठक भी लेनी थी और वहीं लेकिन विधायकों के ना पहुँचने की वजह से बैठक को स्थगित करना पड़ा। हालाँकि इस मसले पर यशपाल आर्य ने कहा कि कुछ जरूरी कामों की वजह से विधायक नहीं पहुँच पाए और मैं कोशिश करूँगा कि सबको साथ लेकर चलूं। और पिछले कई दिनों से अटकलें हैं कि कांग्रेस के नाराज विधायक कोई फैसला ले सकते हैं। वहीं Uttarakhand के हरिद्वार में हनुमान जयंती के दौरान जुलूस पर हुए पथराव की घटना के मामले में पुलिस ने अब तक 11 लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं हरिद्वार एसएसपी योगेंद्र सिंह रावत ने ये जानकारी दी है कि क्षेत्र में सुरक्षा और शांति व्यवस्था को कायम रखने के लिए गाँव में पर्याप्त बल मौजूद है और स्थानीय लोगों के साथ बैठक भी जारी है। और वहीं आपको बता दें कि हनुमान जयंती के दौरान शोभा यात्रा निकाली गई थी और इस दौरान शोभा यात्रा पर पथराव किया गया था और मामला हरिद्वार के भगवानपुर क्षेत्र का बताया गया। और वहीं आपको बता दें कि निकाले गए जुलूस पर पथराव के दौरान करीब 10 लोग घायल हुए थे और ये जुलूस बजरंग दल के कार्यकर्ता द्वारा निकाला गया था। जब जुलूस भगवानपुर गाँव के पास पहुँचा तो भीड़ पर घरों से पथराव किया गया और ये पथराव दादापट्टी गाँव के पास हुआ था। वहीं दूसरी ओर ऐसे ही एक घटना दिल्ली के जहांगीरपुरी की सी ब्लॉक के सामने से। और वहीं गैंगस्टर के खिलाफ अब प्रदेश में बड़ी कार्रवाई देखने को मिल रही है। वहाँ पर आपको बता दें कि एसटीएफ द्वारा अरेस्ट गैंगस्टर यशपाल तोमर पर हरिद्वार मजिस्ट्रेट ने करीब एक सौ तिरपन करोड़ रुपए की चल अचल संपत्ति को कुर्क करने के आदेश भी जारी किए, जिसके लिए Uttarakhand स्पेशल टास्क फोर्स की टीमें यूपी, दिल्ली, हरिद्वार और बड़ौदा रवाना हुई है। वहीं आपको बता दें कि भूमाफिया में शुमार यशपाल तोमर वैसे तो मूल रूप से यूपी के बागपत जिले के रहने वाले, जिसका काम विवादास्पद जमीन पर कब्जा करवाने का रहा है और जहां भी जमीनों संबंधित विवाद होता था तोमर और उसके लोग वहां पहुंच जाते थे और तोमर एक पक्ष को पकड़कर दूसरे पक्ष पर फर्जी मुकदमे लगवाकर फंसा देता था और वो दूसरी पार्टी पर बलात्कार, जान से मारने का प्रयास, चोरी जैसे मामलों के केस दर्ज कराकर कानूनी पचड़े में फंसा देता था। और इस खेल में यशपाल की गैंग का साथ पुलिस और मेडिकल स्टाफ भी करता था, जिसमें पुलिस के लोग मुकदमे दर्ज करते थे। और वहीं बताया गया कि ऐसे ही आठ फर्जी मामले में फंसाकर हरिद्वार के बड़े जमींदारों की जमीनों पर यशपाल ने कब्जा किया था और दिल्ली में कई फ्लैट्स और हरियाणा राजस्थान में भी यशपाल ने जमीनों पर कब्जा किया। और वहीं बताया जा रहा है कि गाजियाबाद के चिट्ठारा गांव में आज भी आरोपी यशपाल से पीड़ित एक ही परिवार के पांच लोग जेल में यौन शोषण के आरोप में सजा काट रहे हैं। और वहीं एसएसपी अजय सिंह ने बताया कि अभी तक एसटीएफ ने करीब 30 ऐसे मामलों को सामने रखा है जिन पर कुख्यात बदमाश यशपाल तोमर फर्जी मुकदमे दर्ज कराकर उन्हें जेल भिजवा चुका है और उनकी जमीनों पर कब्जा भी करा दिया गया। और वहीं यशपाल तोमर के खिलाफ एसटीएफ को फर्जी इंश्योरेंस के भी मामले सामने आए हैं। Uttarakhand में 1 जुलाई से नेशनल एजुकेशन पॉलिसी लागू होने जा रही और इस नई एजुकेशन पॉलिसी को स्कूल कॉलेज में फेज वाइज शुरू किया जा सकेगा। और वहीं आपको बता दें कि इसका लागू होने से शिक्षाविदों के लिए भी किसी चुनौती से कम नहीं है। इसमें पुरानी शिक्षा प्रणाली में काफ़ी बदलाव तो देखने को मिलेंगे ही और साथ ही किताबी ज्ञान की जगह दिमागी ज्ञान को बेहद महत्व दिया जाना है। और जुलाई से सभी स्कूल कॉलेजों में नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को लागू कर दिया जाएगा और सभी स्कूलों में प्राइमरी क्लास से ही बाल वाटिका के तौर पर इसे शुरू किया जाएगा। और वहीं सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एफिलेटेड कॉलेज में तो एडमिशन के लिए एनरोलमेंट प्रक्रिया भी शुरू कर दी गई है और उसके बाद ही कॉलेज में टेस्ट के लिए स्टूडेंट पात्र होगा। और नई नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में शिक्षा के क्षेत्र में कई बदलाव भी सामने आएंगे। और वहीं अभी तक स्कूल में जो सिस्टम था उस पैटर्न को नई शिक्षा नीति में बदला गया है और नए पैटर्न को इसमें फॉलो किया जाएगा, जिसमें 3 से लेकर 8वीं तक और 8वीं से 11वीं और वहीं 11 से 14 और 14 से 18 साल की उम्र के बच्चे शिक्षा लेंगे और ग्रेजुएशन कोर्स में 3 या 4 साल के हो सकते हैं। और वहीं जिसमें एग्जिट ऑप्शन भी होगा और अगर स्टूडेंट्स ने 1 साल ग्रेजुएशन कोर्स में पढ़ाई की है तो उसे सर्टिफिकेट दिया जाएगा और 2 साल के बाद एडवांस डिप्लोमा दिया जाएगा और 3 साल के बाद डिग्री दी जाएगी और 4 साल के बाद रिसर्च के साथ बैचलर की डिग्री भी प्रदान की जाएगी। और नई शिक्षा व्यवस्था को नई कई मायनों के में अहम माना जा रहा है और एजुकेशन फील्ड में से जुड़े लोगों का मानना है कि पहले सिर्फ किताबी ज्ञान को माध्यम मानते थे और स्टूडेंट्स की काबिलियत का आकलन किया जाता था, लेकिन नेशनल एजुकेशन पॉलिसी समझ को प्राथमिकता देती है। और बहरहाल Uttarakhand में भी एनईपी को लेकर शिक्षा क्षेत्र से जुड़े लोगों में उत्साह है और ऐसे में बड़े बदलाव के साथ साथ ये टीचर्स के लिए भी काफ़ी चैलेंजिंग होने जा रहा है। और वहीं डाडा जलालपुर में हुए सामुदायिक बवाल के साय में स्कूल भी आ गए हैं और सोमवार को क्षेत्र के 2 गांवों के 5 स्कूलों पर ताले लटके रहे और विभाग की ओर से बवाल के मद्देनजर जारी आदेशों के अनुसार मंगलवार को भी ये सभी विद्यालय बंद रहेंगे। और वहीं भगवानपुर क्षेत्र के डाडा जलालपुर गांव में शनिवार की रात हुई पत्थरबाजी और आगजनी की घटना के बाद क्षेत्र में दहशत का माहौल है। और वहीं आरोपी घर छोड़कर वहां से फरार हो गए और घरों पर ताले लटके हुए हैं और उनके अंदर पशु भी भूखे प्यासे हैं। और वहीं डर और दहशत का असर स्कूलों पर भी देखने को मिला है। और बवाल की आशंका के मद्देनजर शिक्षा विभाग ने पांच स्कूलों को दो दिन के लिए बंद रखने के निर्देश भी दिए थे। और वहीं एसडीएम भगवानपुर ब्रजेश कुमार तिवारी, मुख्य शिक्षा अधिकारी शिव प्रसाद सेमवाल के निर्देश पर खंड शिक्षा अधिकारी कुंदन सिंह ने निर्देश जारी किए थे। और उन्होंने बताया कि सोमवार को डाडा जलालपुर के राजकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय, प्राथमिक विद्यालय और डाडा पट्टी गांव के राजकीय कन्या जूनियर हाई स्कूल और प्राथमिक विद्यालय और फरकपुर के प्राथमिक विद्यालय मंगलवार को भी बंद रहेंगे। और वहीं IDPL Rishikesh Covid care centre में जान जोखिम में डालकर कोरोना में ड्यूटी करने वाले कोरोना योद्धाओं ने गांधी पार्क में अपना धरना शुरू कर दिया और वो अपनी 31 मार्च को अपनी सेवाएं समाप्त होने के बाद त्रिवेणी घाट पर धरने पर बैठे थे। और वहीं 130 नर्सिंग और पैरामेडिकल स्टाफ कोरोना काल में यहां पर रखा गया था और आरोप है कि स्थानीय प्रशासन और सरकार ने उनकी सूद नहीं ली और इसके बदले अब वो गांधी पार्क पर धरने के लिए मजबूर है। और उनका कहना है कि जब तक उनकी सेवाएं बहाल नहीं कर दी जाती वो धरने पर बैठे रहेंगे। और वहीं मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री से उन्होंने मांग की है कि दिए गए आश्वासन के मुताबिक वो जल्द से जल्द कैबिनेट में उनके मसले को हल कराए और उनको रोजगार दें। और उन्होंने ये भी कहा कि उनकी ज़रूरत थी तो उन्हें प्रयोग किया गया और अब उन्हें जो है विभाग से निकाल दिया गया और इससे उनकी आजीविका पर अब संकट खड़ा हो गया। और वहीं विक्रम सिंह, कुलदीप सिंह, रतिराम, बृजेंद्र सिंह, दीपिका चौहान, सुमिता भट्ट, रिया, अर्जुन सिंह, सर्वजीत जैसे लोग मौजूद है। और नेता प्रतिपक्ष यशपाल आर्य और पूर्व मंत्री राजेंद्र भंडारी, त्रिलोक सजवान समेत कई विधायकों ने अपना समर्थन कर्मचारी को दिया। और वहीं यशपाल आर्य ने कहा कि अगर इस मामले को कैबिनेट में नहीं लाया जाता है तो वो कर्मचारियों के साथ यहीं धरना देंगे। और पूर्व सीएम हरीश रावत और कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष करण मेहरा ने भी धरना स्थल पर पहुंचकर बेरोजगार युवाओं के पक्ष में धरना दिया। और मेहरा ने कहा कि सड़क से सदन तक कोरोना योद्धा की कांग्रेस लड़ाई लड़ेगी। और जिन्होंने ये भी कहा कि जिन्हें सम्मानित करना चाहिए था उन्हें अपमानित कर रहे हैं और उन्हें बेरोजगार किया जा रहा है। और वहीं देहरादून में 16 नए स्थानों पर पार्किंग व्यवस्था शुरू नहीं हो पा रही। और वहीं आपको बता दें कि कुछ जगह पुलिस ने अपने स्तर पर काम शुरू कर दिया है और कई जगह नगर निगम, एमडीडीए और लोक निर्माण विभाग से सहयोग माना, मांगा जा रहा है।
और वहीं पुलिस अधिकारी के अनुसार सभी उम्मीद के मुताबिक इन विभागों से त्वरित सहयोग नहीं मिल पा रहा और शहर में जगह जगह सड़क किनारे ही दुकानें और बाजार में पार्किंग बड़ी समस्या है और ट्रैफिक के दबाव में सड़क किनारे आड़े तिरछे वाहन खड़े हो जाते हैं और इससे ट्रैफिक अटक जाता है। और ट्रैफिक पुलिस ने 16 नए स्थान पार्किंग के लिए चिन्हित किए और इनमें कुछ जगह पुलिस ने काम शुरू भी कर दिया, जबकि बाकी जगह नगर निगम, एमडीडीए और लोनिवि का सहयोग भी लिया जा रहा है। और वहीं अधिकांश स्थान पेड पार्किंग के रूप में चिन्हित किए जा रहे हैं। और वहीं कनक चौक से ओरिएंट चौक के बीच गांधी पार्क की दीवार से सटकर अवैध ठेलियां लगी रहती और इन्हें हटाकर यहां 30 वाहनों की पार्किंग बनाई जानी और वहीं ठेलियां हटवाने के लिए नगर निगम को भी कहा गया है। और वहीं शहर की यातायात व्यवस्था को सुधारने में आम लोगों के सहयोग के लिए चलाई जा रही Uttarakhand ट्रैफिक वॉलंटियर्स योजना की मंगलवार को डीजीपी अशोक कुमार ने पुलिस लाइन में शुरुआत की और इस योजना में जुड़े देहरादून के करीब एक सौ सड़सठ युवाओं को इस दौरान डीजीपी ने कैंप और कैप पहनाकर उनको पुलिस के साथ ट्रैफिक संचालन का अधिकार भी दिया है। और डीजीपी ने कहा कि आने वाले समय में अपराध नियंत्रण के साथ पुलिस के लिए ट्रैफिक संचालन सबसे बड़ी चुनौती होगी, जिसके लिए हमें पूरी तरह से तैयार रहना है। और उन्होंने ट्रैफिक संचालन पर बने ब्रोशर का विमोचन भी किया और विमोचन किया गया। और वहीं आपको बता दें कि इस दौरान ADG V Murugesan, IG AP Anshuman और यातायात निदेशक मुख्तार मोहसिन और डीआईजी जन्मेजय खंडूरी आदि लोग मौजूद रहे। Uttarakhand में पहाड़ों की रानी मसूरी में पर्यटकों की भारी भीड़ उमड़ने से स्थानीय लोगों और व्यवसायियों के चेहरे खिल उठे और चार दिनों की लगातार छुट्टी होने से मसूरी में पर्यटकों के आने से व्यवसाय में भी भारी वृद्धि हुई है। और वहीं स्थानीय प्रशासन और पुलिस द्वारा जाम से निपटने के लिए काफ़ी कोशिश भी किए गए और वहीं पूर्व में तैयार किया गया एक्शन प्लान भी लागू किया गया, जिसमें काफ़ी हद तक सफलता भी मिली। और मसूरी की सड़क, संकरी सड़क और पार्किंग न होने की वजह से कई जगह जाम की स्थिति भी देखने को मिली, जिससे लोगों को परेशानियां झेलनी पड़ी। और मसूरी के पास के पर्यटन स्थल कैंपटी फॉल और कंपनी गार्डन, मसूरी झील, सुरकंडा देवी, धनोल्टी, बुरासखंडा में पर्यटकों की भारी भीड़ देखी गई। मसूरी सीओ पल्लवी त्यागी ने बताया कि भारी भीड़ को देखते हुए खुद कमान संभाली और यातायात को व्यवस्थित करने के लिए पूरी ताकत झोंक दी और उन्होंने माल रोड का भी निरीक्षण किया। और सीओ ने बताया कि पुलिस अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही है कि जाम ना लगे, लेकिन ज़्यादा भीड़ होने के कारण कई जगह जाम की स्थिति बनी रही। और उन्होंने ये भी बताया कि मसूरी में दो पार्किंग का निर्माण किया गया, जिसका संचालन करने के लिए विभाग द्वारा कार्रवाई की जा रही है और ज़्यादा भीड़ को देखते हुए फिलहाल दोनों पार्किंग का इस्तेमाल करने का काम पुलिस द्वारा किया जा रहा है, जिससे जाम से निपटने में कुछ राहत मिल सके।
और वहीं Uttarakhand के पहाड़ में चारों तरफ जंगलों की आग लगने से धुंध ही धुंध नजर आ रही है, जिससे पहाड़ में आकर पर्यटकों को हिमालय के दर्शन नहीं हो पा रहे। और वहीं आपको बता दें कि पिछले दो साल के कोरोना काल के बाद पर्यटकों का रुख पहाड़ की तरफ बढ़ा है और अगर जल्दी ही आग पर काबू नहीं पाया गया तो पर्यटकों की संख्या में कमी हो सकती है। और गर्मियों में हर साल हजारों की संख्या में पर्यटक पहाड़ों का रुख करते हैं, जिससे पर्यटन से जुड़े लोगों को रोजगार मिलता है। लेकिन इस बार अप्रैल महीने में ही सैकड़ों किलोमीटर जंगल जलकर खाक हो चुके हैं। और पिछले हफ्ते चार दिनों की छुट्टी से पहाड़ों के होटलों पूरी तरह से पैक हो गए थे, लेकिन जंगलों की आग होटलों तक पहुंचने का खतरा बढ़ रही है और जिससे पर्यटक भी चिंतित हैं। और वहीं वन विभाग के डीएफओ दीपचंद पंत का कहना है कि लगातार आग बुझाने में लगे और इतना ही नहीं, जनप्रतिनिधियों के सहयोग की बात ही विभाग के अधिकारी कर रहे हैं। और वहीं पहाड़ों में कभी आपदा कभी जंगलों की आग से पर्यटन व्यवसायों को भारी नुकसान हो रहा है। सरकारों को ऐसी नीति बनानी चाहिए कि पहाड़ों में अधिक से अधिक पर्यटक आ सके। और पिछले दो सालों से कोरोना के कारण पर्यटन व्यवसाय पूरी तरह से ठप था और अब तेजी से बढ़ रहा था, तो वन विभाग की लापरवाही से पर्यटक डर रहे हैं और अब तो बस इंद्रदेव के मेहरबान होने की ही उम्मीद जगी है और तभी जंगलों की आग पूरी तरह से बुझ पाएगी। और वहीं Uttarakhand में पिछले 24 घंटे में बदमाशों ने तमंचे के बाद दो घटनाओं को दो पेट्रोल पंप पर लूट की घटना को अंजाम दिया। और पहली घटना हरिद्वार जिले के रुड़की में हुई है और जहां बदमाशों ने मैनेजर को तमंचा दिखाकर लूटपाट की, जबकि दूसरी घटना यूएस नगर के बाजपुर में हुई है और तमंचे की नोक पर कर्मचारी को बंधक बनाकर डकैतों ने करीब सत्तर हजार की नकदी को लूट लिया है। और वहीं तेल डलवाने पहुंचे लोगों को देख डकैत खेत के रास्ते से फरार हो गए। और वहीं बदमाशों की सूचना मिलते ही पुलिस में हड़कंप मच गया और आनन फानन में ही पहुंचे एएसपी चंद्रमोहन सिंह, सीओ वंदना वर्मा, कोतवाली प्रवीण कोश्यारी ने कर्मचारी से पूछताछ की और वहीं बदमाशों की धरपकड़ के लिए टीमों को लगा दिया गया। और वहीं मिली जानकारी के अनुसार दोराहा यूपी बॉर्डर पर स्थित पेट्रोल पंप को वार्ड नंबर चार गांधीनगर निवासी करतार सिंह ने पाँच अप्रैल को ही ठेके पर लिया और इस पंप पर दो कर्मचारियों की 24 घंटे की ड्यूटी लगाई जाती है। और बीते सोमवार को पंप पर धर्मवीर निवासी लखनपुर और रोहित निवासी सेमल लाडपुर यूपी की ड्यूटी पर लगी थी और लेकिन रोहित छुट्टी पर चला गया था और ऐसे में धर्मवीर अकेला था, जिस दौरान ये घटना को अंजाम दिया गया। और इसी के साथ Uttarakhand के बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए Aaryaa News के साथ।